Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज है 16 जुलाई और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs देखेंगे। सबसे पहले 15 जुलाई के Current Affairs का रिवीजन करिए, उसके बाद आज का Current Affairs स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन, गूगल ने भारत में कितने अरब डॉलर निवेश करने की घोषणा की है? तो गूगल ने हाल ही में घोषणा किया है कि अगले 5 से 7 सालों में भारत में 10 अरब डॉलर यानी लगभग 75,200 करोड़ रुपया निवेश करेगा और इसमें से 30,000 करोड़ रुपए निवेश करेगा रिलायंस जियो में। इसे भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन किस राज्य में किया गया? छत्तीसगढ़ में किया गया। हाल ही में किस देश ने Chabahar port Zahedan railway line परियोजना के निर्माण से भारत को अलग कर दिया है? ईरान ने। भारत और ईरान के बीच में इस परियोजना के लिए 2016 में हस्ताक्षर किया गया था, यानी समझौता किया गया था। किस संस्थान ने शुद्ध नामक एक अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग डिवाइस विकसित किया है? आईआईटी कानपुर ने। शुद्ध का फुल फॉर्म होगा smartphone operated handy ultraviolet disinfection helper. Bangladesh में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? विक्रम दोराई स्वामी। भारतीय रेलवे ने कब तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है? 2030 तक। किस दिग्गज हॉकी खिलाड़ी को Mohun Bagan life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो इसी महीने के अंत में 29 जुलाई को Mohun Bagan life time achievement पुरस्कार दिया जाएगा अशोक कुमार को। और भी पुरस्कार दिए जाएंगे। मोहन बगान रत्न दिया जाएगा गुरबख्श सिंह और पलाश नंदी को। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है अशोक कुमार के अलावा प्रणब गांगुली और मनोरंजन पोरेल को भी दिया जाएगा। सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का खिताब दिया जाएगा जोसबा बेतिया को और सर्वश्रेष्ठ युवा खिलाड़ी का खिताब दिया जाएगा सजल बाग को। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड कितने लाख करोड़ रुपए के मूल्य को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? 12 लाख करोड़ रुपए। हाल ही में किस राज्य ने रोको टोको अभियान शुरू किया है? मध्य प्रदेश ने। निम्न में से किसे वॉन कर्मन पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? डॉक्टर के सिवन को। ये इसरो के प्रमुख हैं। 2021 में फ्रांस की कैपिटल पेरिस में इन्हें वॉन कर्मन पुरस्कार दिया जाएगा। डिजिटल इंडिया के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए किस राज्य को इलाइट्स एक्सेलेंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? छत्तीसगढ़ को। केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश लगातार दूसरे साल भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार देश रहा? अमेरिका रहा। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री हैं पीयूष गोयल। हाल ही में पद्मश्री विजेता नागीदास संघवी का निधन हो गया। उनका संबंध किस क्षेत्र से था? पत्रकारिता से था। नागीदास संघवी गुजराती पत्रकार थे। हाल ही में इनका निधन हो गया है। पिछले वर्ष ही इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। अब चलिए आज का Current Affairs देखते हैं। पहला क्वेश्चन, 15 जुलाई 2020 को किस विषय के साथ विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया?
तो विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया 15 जुलाई को और 2020 का विषय है यानी थीम है skills for a resilient youth. Resilient means होता है लचीला या फिर लचकदार, ठीक है। 2020 का ये विषय है। यूनाइटेड नेशन द्वारा प्रत्येक वर्ष ये दिवस मनाया जाता है 15 जुलाई को। यूनाइटेड नेशन ने एक रिपोर्ट जारी किया है, उसके अनुसार उन्नीस से 2017 के बीच युवा आबादी में एक सौ उनचालीस मिलियन की वृद्धि हुई है। वहीं युवा श्रम शक्ति की आबादी में अंठावन दशमलव सात मिलियन की कमी भी हुई है, ठीक है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि विकासशील देशों में पांच युवा श्रमिकों में से दो युवा श्रमिक प्रतिदिन तीन दशमलव एक शून्य डॉलर यानी लगभग 225 भारतीय रुपया से कम पर गुजर बसर कर रहे हैं। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा पर केंद्रित किस नाम से एक दिशा निर्देश जारी किया है? प्रज्ञाता नाम से, ऑप्शन डी सही उत्तर है। इस दिशा निर्देश में डिजिटल शिक्षा के आठ चरण शामिल हैं, ठीक है। वो आठ चरण कौन से हैं? प्रज्ञाता का वैसे फुल फॉर्म भी यही होगा, प्लान, रिव्यू, अरेंज, गाइड, याक यानी टॉक, असाइन, ट्रैक, अप्रिशिएट। पूरे देश भर में लॉकडाउन लागू है, इसकी वजह से पूरे देश भर के स्कूल बंद हैं और लगभग 240 मिलियन से अधिक बच्चे जो हैं प्रभावित हो रहे हैं, शिक्षा से वंचित हो रहे हैं। इसी वजह से कई स्कूलों ने ऑनलाइन शिक्षा प्रणाली शुरू किया है और इसी को देखते हुए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने प्रज्ञाता दिशा निर्देश जारी किया है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने अभिभावकों, प्रशासकों और शिक्षकों को स्क्रीन टाइम, मानसिक स्वास्थ्य और साइबर सुरक्षा को लेकर सुझाव भी प्रदान किया है, ठीक है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने हाल ही में किस राज्य में बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की 11 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया? तो हरियाणा में 11 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है, ठीक है। ये सभी परियोजनाएं जो हैं लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की हैं। तो केंद्रीय मंत्री हैं नितिन गडकरी, कौन से मंत्री हैं? केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री हैं, ठीक है। फटाफट हरियाणा के बारे में रिवीजन करिए। इसका गठन हुआ था एक नवंबर 1966 को। राजधानी चंडीगढ़, पंजाब की भी कैपिटल चंडीगढ़ है और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश भी है। मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य, मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा, ये पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। जिलों की संख्या 22 है, लोकसभा सीट 10, राज्यसभा सीट 5, विधानसभा सीट 90। लूर, धमाल, फाग, साग, छठी, डफ तथा घोड़ा घोड़ी यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। राजकीय पशु है काला हिरन, राजकीय पक्षी काला तीतर, राजकीय वृक्ष पीपल, राजकीय फूल कमल।
सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, कलेसर राष्ट्रीय उद्यान, अबूब शहर वन्यजीव अभयारण्य, बीर शिखरगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, मोरनी हिल्स वन्यजीव अभयारण्य, नाहर वन्यजीव अभयारण्य। आधिकारिक भाषा हिंदी है। एक परियोजना है यानी डैम है, सरहिंद नहर डैम, यह सतलुज नदी पर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, US India Business Council Global Leadership Award 2020 किसने जीता है? तो US IBC Global Leadership Award से सम्मानित किया गया है दो लोगों को, नटराजन चंद्रशेखरन तथा जिम ताइक्लेट को। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर है, उपर्युक्त दोनों। नटराजन चंद्रशेखरन जो हैं ये टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं और जिम ताइक्लेट जो हैं ये अमेरिकन एरोस्पेस डिफेंस और एडवांस टेक्नोलॉजी कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, उसके सीईओ हैं। और ये दोनों नटराजन चंद्रशेखरन और Jim Taiclet US India CEO forum के को चेयरमैन भी हैं। ठीक है, और ये जो पुरस्कार है ये पुरस्कार यूएसआईबीसी द्वारा प्रत्येक वर्ष भारत अमेरिका व्यापार और व्यवसाय को बढ़ावा देने में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को दिया जाता है। इसके पहले ये पुरस्कार गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई, अमेजन के मालिक जेफ बेजोस और सन फार्मास्यूटिकल्स के फाउंडर और मैनेजिंग डायरेक्टर दिलीप संघवी को यह सम्मान मिल चुका है। ठीक है, यूएसआईबीसी यानी यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल, इसका गठन किया गया था 1975 में। हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है और चेयरमैन है निशा देसाई बिस्वाल। वैश्विक महामारी कोविड 19 की वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल का सफल परीक्षण करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो देखिए, बहुत सारे देश जो हैं कोविड 19 का वैक्सीन तैयार कर रहे हैं और मानव ट्रायल भी कर रहे हैं, लेकिन असफल हो रहे हैं। लेकिन इस बार कोविड 19 के वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल का सफलतापूर्वक परीक्षण करने वाला पहला देश बन गया है रूस। रूस की सरकार ने यह दावा किया है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, रूस में स्थित एक यूनिवर्सिटी है, उसका नाम है सेचेनोव यूनिवर्सिटी। उसी यूनिवर्सिटी ने इस वैक्सीन का सफलतापूर्वक ह्यूमन ट्रायल किया है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ध्यान में रखिएगा। रूस की कैपिटल है मॉस्को। क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का सबसे बड़ा देश है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। व्लादिमीर पुतिन जो हैं अब ये 2036 तक रूस के राष्ट्रपति पद पर बने रहेंगे। इसके लिए रूस की संसद में प्रस्ताव पारित हो चुका है। प्राइम मिनिस्टर हैं मिखाइल मिशुस्टीन, संसद का नाम है ड्यूमा और मुद्रा का नाम है रूबल। किस देश ने कैमरा ट्रैपिंग के जरिए दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव सर्वेक्षण का कीर्तिमान बनाने के लिए Guinness Book of World Record में जगह बनाया है? भारत ने। ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, आपको बता दें कि 2018 में बाघों की गणना के लिए भारत के वन्यजीव अभयारण्यों में छब्बीस अड़तीस कैमरे लगाए गए थे। तो बहुत बड़े स्तर पर कैमरे लगाए गए थे ताकि सफलतापूर्वक बाघों की गणना की जा सके और गणना की भी गई। 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गणना का परिणाम भी जारी किया था। उसके अनुसार भारत में बाघों की जनसंख्या कितनी है? दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है, ठीक है। और इसमें किस राज्य में सबसे अधिक बाघ हैं? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या 526। दूसरे स्थान पे है कर्नाटक, कर्नाटक में बाघों की संख्या है 524। तो बहुत बड़े स्तर पर भारत में बाघों की गणना की गई, कैमरे लगाए गए थे 26,838, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश से बहत्तर हजार एस I जी सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल खरीदने की घोषणा की है? तो भारत अमेरिका से बहत्तर हजार एस I जी सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल खरीद रहा है, ठीक है। हालांकि भारत इसके पहले भी इस राइफल का एक खेप मंगा चुका है। पिछले वर्ष जो पुलवामा में आतंकवादी हमला हुआ था उसके बाद ही भारत बहत्तर हजार एस I जी सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल खरीदा था। फिर दोबारा से बहत्तर हजार का ऑर्डर दिया गया है फास्ट ट्रैक परचेज के तहत, यानी बहुत जल्द ही भारत को ये राइफल मिल जाएंगे। ये राइफलें क्लोज और लॉन्ग कॉम्बैट की नई तकनीक से लैस हैं और भारत में इंसास की जगह लेगी। जो वर्तमान में भारतीय सेना गन्स का इस्तेमाल करती है उसका नाम है INSAS, I N S A S, Indian small arms system इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। भारत रूस से भी कुछ राइफल्स खरीद रहा है, उसका नाम है ए के टू जीरो थ्री, ठीक है। और ए के टू जीरो थ्री का निर्माण जो है भारत में ही किया जाएगा। भारत में अमेठी, उत्तर प्रदेश के अमेठी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ए के टू जीरो थ्री का निर्माण किया जाएगा। हालांकि अभी काम शुरू नहीं हुआ है। भारत इजराइल से भी गन खरीद रहा है और हाल ही में इसकी घोषणा की गई थी। सोलह हजार एल एम जी यानी लाइट मशीन गन्स खरीदा जा रहा है इजराइल से। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है। अमेरिका और कनाडा के बीच में एकदम से एक सीधा रेखा है और वो बॉर्डर है। तो कनाडा और अमेरिका को जो रेखा अलग करती है वो है उनचासवीं समानांतर रेखा। अमेरिका की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, पैंतालीसवें राष्ट्रपति हैं। संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। हाल ही में भारतीय रेलवे ने पहली बार सीमा से परे किस देश को एक विशेष मालगाड़ी के जरिए सूखी मिर्च का परिवहन किया है? तो हाल ही में पहली बार भारतीय रेलवे ने अपने मालगाड़ी के जरिए विदेश में सामान को पहुंचाया है, सूखी मिर्च को पहुंचाया है किस देश में? बांग्लादेश में। ऑप्शन डी सही उत्तर है, ठीक है। तो पहली बार भारतीय रेलवे ने ऐसा कदम उठाया है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, ध्यान में रखिएगा। आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिला के रेडी पलेम से बांग्लादेश के बेनापोल तक ये मालगाड़ी गई थी सूखी मिर्च को लेकर, ठीक है। जो आंध्र प्रदेश के किसान और व्यापारी हैं, पहले सड़क मार्ग से पहुंचाते थे ये सामान, जिस पे लागत ज़्यादा आता था, प्रति टन सात हज़ार रुपये खर्च होता था, लेकिन माल गाड़ी के जरिए तीन सौ चौरासी टन सूखी मिर्च पहुंचाया गया है और प्रति टन पे लागत आया है चार हज़ार छः सौ आठ रुपया मात्र। ठीक है, बांग्लादेश का मैप देखिए, तो ये रहा बांग्लादेश। भारत जो है अपनी सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बांग्लादेश से ही शेयर करता है। बांग्लादेश से भारत की पांच राज्यों से सीमा लगती है, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल। ठीक है, बांग्लादेश से तीनों ओर से घिरा हुआ एकमात्र राज्य है त्रिपुरा। जो गंगा नदी बहती है उसे बांग्लादेश में पद्मा के नाम से और ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। कैपिटल है ढाका, राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, संसद का नाम है जातीय संसद और मुद्रा का नाम है टका। हाल ही में लॉन्च इफ इट ब्लीड्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हैं स्टीफन किंग। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, और ये पुस्तक हाल ही में लॉन्च हुई है। इफ इट ब्लीड्स पुस्तक का प्रकाशन किया है हैचेट इंडिया। और स्टीफन किंग जो है ये अमेरिका के प्रतिष्ठित समकालीन लेखक हैं। 2003 में इन्हें नेशनल बुक फाउंडेशन मेडल और 2014 में नेशनल मेडल ऑफ आर्ट्स भी मिल चुका है। किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी और पूर्व कप्तान माइल जेडनिक जेडिनक ने संन्यास की घोषणा की है? तो माइल जेडिनक ये ऑस्ट्रेलिया के बहुत ही प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी हैं, वहाँ के राष्ट्रीय टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। आपको बता दें कि जो ऑस्ट्रेलिया की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम है उसका आधिकारिक उपनाम है सोसारूस, सोसर टीम भी कहा जाता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया एक देश है और महाद्वीप भी है। इसकी कैपिटल है कैनबरा। यहाँ के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। यहाँ की संसद का नाम है फेडरल पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। किस संस्था ने हाल ही में अपने उनचालीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर पहली डिजिटल चौपाल का आयोजन किया था? तो हाल ही में नाबार्ड ने अपने उनचालीसवीं स्थापना दिवस के अवसर पर डिजिटल चौपाल का आयोजन किया था। ये एक बैठक थी। नाबार्ड द्वारा शुरू की गई विभिन्न परियोजनाओं के प्रतिभागियों ने इसमें हिस्सा लिया था ताकि वे अपने अनुभव को साझा कर सकें। इसी बैठक में नाबार्ड ने 2150 वाटरशेड विकास परियोजनाओं के लाभार्थियों को वित्तीय सहायता राशि प्रदान करने के लिए बैंकों और वित्तीय संस्थानों को 5000 करोड़ रुपया आवंटित भी किया। इसके लिए पैक्स यानी PACS primary agricultural credit societies को विभिन्न सेवा केंद्रों में बदलने की भी घोषणा की। और ये जो राशि है 5000 करोड़ रुपए, इसे अगले तीन वर्षों में यानी 2020-21 और 2022-23 के लिए दिया जाएगा। ठीक है, नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. उन्नीस सौ बिरासी में गठन हुआ था, हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरमैन है जो कि हाल ही में नाबार्ड के नए चेयरमैन बने हैं गोविंदा राजुलू चिंताला। टैग लाइन है revitalising rural India through urban support. तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब लास्ट क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था किस राज्य ने मुख्यमंत्री श्रमिक योजना लॉन्च किया है? इसका सही उत्तर था ऑप्शन बी झारखंड। दूसरा क्वेश्चन था 21 जून 2020 को किस विषय के साथ विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस मनाया गया? तो विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस 2020 का विषय है, थीम है हाइड्रोग्राफी इनेबलिंग ऑटोनोमस टेक्नोलॉजीज। ठीक है, अब चलिए आज का पहला क्विज है। महानदी कोल फील्ड्स लिमिटेड ने हाल ही में किस राज्य में साठ हजार करोड़ रुपए निवेश करने का फैसला किया है? दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में launch legend of Suheldev the king who saved India पुस्तक के लेखक कौन है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।